क्या कोई मुख्यमंत्री शराब के लिए अपनी मां की झूठी कसम खा सकता है? क्या कोई सीएम है जो अपनी कुर्सी को दांव पर लगाकर शराब पीकर जनता को संबोधित कर सकता है? तो पहले आप यह वायरल वीडियो देखिए जिसमें पंजाब के मुख्यमंत्री गुरुद्वारे से जनता से संवाद कर रहे हैं।
ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਹੈ, ਉਸ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਰਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ड्राफ्टिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। भारत के संविधान की ड्राफ्टिंग जब हो रही थी, कौन-कौन बैठे थे?
जी हां, इस वीडियो में दिख रहा शख्स नवनिर्वाचित पंजाब के सीएम भगवंत मान हैं। उनकी जुबान जिस तरीके से जनता को संबोधित करते हुए लड़खड़ा रही है, उससे तो शायद यही साबित होता है कि भगवंत मान शराब के नशे में हैं और वह शराब पीकर गुरुद्वारे में गए हैं। लेकिन ऐसा हो सकता है कि यह बात पूरी तरह सत्य न हो, लेकिन वह कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा चाहिए। हाल ही में पंजाब विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने हार का सामना किया था और वहां आम आदमी पार्टी ने पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई थी। पंजाब में अरविंद केजरीवाल द्वारा भगवंत मान को सीएम बनाया गया था। इस वायरल वीडियो के बाद विपक्ष को पंजाब सरकार पर आरोप लगाने का एक मौका और मिल गया है। सभी को पता है कि मौके का फायदा बीजेपी से बेहतर कोई नहीं उठाना जानता। बीजेपी के सांसद और नेता प्रवेश साहिब सिंह ने अपने ट्विटर अकाउंट से भगवंत मान का ये वीडियो शेयर करते हुए आरोप लगाया है कि भगवंत मान ने भाषण के दौरान दारू पी रखी है। इस वायरल वीडियो में कितनी सच्चाई है यह तो खुद भगवंत मान ही जानते हैं।
आज की स्वार्थी दुनिया में जब एक आदमी अपने माँ-बाप के लिए कुछ नहीं करता, बच्चों के लिए कुछ नहीं करता, ऐसी स्वार्थी दुनिया में इतना बड़ा संकल्प करना ये कोई छोटी बात नहीं है कि 1 जनवरी के बाद से मैं दारू को हाथ नहीं लगाऊंगा।
लेकिन आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने भगवंत मान को लेकर चुनाव से पहले ही साफ किया था कि उन्होंने दारू पीना छोड़ दिया है और भगवंत मान ने भी अपनी मां की कसम खाते हुए कहा था कि मैं दारू छोड़ दूंगा। हालांकि पंजाब सरकार बनने से पहले केजरीवाल ने साफ कहा था कि हमारी पार्टी अगर पंजाब में सरकार बनाती है तो पंजाब की सबसे बड़ी नशे की समस्या को सबसे पहले ख़त्म करेगी। पंजाब के युवाओं को नशे की लत छुड़वाने के लिए हर संभव प्रयास करेगी। ऐसे में अगर यह वायरल वीडियो सही साबित होता है तो पंजाब सरकार और केजरीवाल पर प्रश्न चिन्ह लगना स्वाभाविक है, लेकिन यह राजनीति है। यहाँ राजनीतिक पार्टियां झूठ को सबसे पहले सम्मान देती हैं। इसका उदाहरण दिल्ली में अन्ना हजारे के साथ बैठे शख्स का हो सकता है, जिससे बार-बार पूछा गया कि आप राजनीति में आना चाहते हो, तो उसने सबके उत्तर का जवाब ना में दिया और वर्तमान में वह दिल्ली के सीएम की कुर्सी संभाल रहे हैं। और इसी प्रकार यदि भगवंत मान की बात की जाए और ये वीडियो सही साबित हो, तो ऐसे में सीएम भगवंत मान सवालों के कटघरे में खड़े हो जाएंगे। लेकिन उन्होंने अपनी मां की कसम खाई है, इस बात का सबसे बड़ा दुख होगा। आप सभी को इस वीडियो को देखने के बाद क्या लगता है, अपनी राय कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा।